नमस्कार दोस्तों, मैं महावीर Green Star चैनल से फिर आपके सामने लेकर आया हूँ एक और अच्छी सी वीडियो। मेरी इस वीडियो को देखने से पहले मेरे Green Star चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन है उस पर क्लिक करें ताकि आप मेरे चैनल से जुड़ जाएं और जब भी मैं कोई ऐसी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन फ़ौरन आपके पास पहुंच जाए। तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और लाइक करना मत भूलें। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो भारत की प्रमुख नदियां। आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको भारत की सभी नदियों के बारे में बताऊंगा, कहां से निकलती है, कितने किलोमीटर है, उसकी मेन मेन जो भी बातें हैं सभी इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो कहीं मत जाइएगा, मेरी वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा। हर एग्ज़ाम के अंदर इससे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर ज़रूर पूछा जाता है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो कि भारत में अनेक छोटी बड़ी नदियां अपनी सहायक नदियों के साथ भारत भूमि को पवित्र करते हुए बहती है और भारत की कुछ प्रमुख नदियों की जानकारी यहाँ दी गई है, वो इस प्रकार है। सबसे पहले है सिंधु नदी। कहते हैं सिंधु नदी को इंडस नदी भी कहा जाता है। इस नदी का उद्गम तिब्बत स्थित मानसरोवर झील से हुआ है। सिंधु नदी तिब्बत, भारत, पाकिस्तान में बहते हुए अरब सागर में मिल जाती है। सिंधु नदी की कुल लंबाई लगभग 2880 किलोमीटर है तथा यह भारत में नौ सौ बानवे किलोमीटर लंबी है। सिंधु नदी की प्रमुख सहायक नदियां झेलम, चिनाब, रावी, व्यास और सतलुज है। कौन कौन सी है? झेलम, चिनाब, रावी, व्यास और सतलुज, पांच सहायक इसकी नदियां हैं। इसके बाद सेकंड पढ़ते हैं हम झेलम नदी के बारे में। कहते हैं झेलम नदी का उद्गम कश्मीर घाटी की शेषनाग झील के निकट बेरनाग नामक स्थान से हुआ है। क्या है कि झेलम नदी का उद्गम कश्मीर घाटी की शेषनाग झील के निकट बेरनाग नामक स्थान से हुआ है। वुल्लर झील में मिलने के बाद यह पाकिस्तान में प्रवेश करती है तथा चिनाब नदी में मिल जाती है। झेलम नदी की कुल लंबाई 724 किलोमीटर है और भारत में इसकी लंबाई 400 किलोमीटर है।
इसके बाद चलते हैं व्यास नदी कि इस नदी का उद्गम हिमालय के रोहतांग दर्रे के समीप व्यास कुंड से हुआ है। यह कुल लंबाई 470 किलोमीटर तय करते हुए पंजाब में सतलुज नदी में मिल जाती है। आगे है चेनाब नदी। भाई चेनाब नदी हिमा हिमाचल प्रदेश के लाहौल के बारालाचा दर्रे से निकलती है। यह पीर पंजाल के समानांतर बहते हुए किश्तवाड़ के निकट पीर पंजाल में गहरा गाज बनाती है। भारत में चेनाब नदी की लंबाई 1180 किलोमीटर है। यह पाकिस्तान में जाकर सतलुज नदी में मिल जाती है। आगे है रावी नदी की रावी नदी हिमालय प्रदेश के रोहतांग दर्रे से निकलती है और पाकिस्तान के मुल्तान के समीप चेनाब नदी में मिल जाती है। इस नदी की लंबाई 720 किलोमीटर है। आगे है छठी नदी सतलुज नदी। कहते हैं सतलुज नदी का उद्गम तिब्बत स्थित मानसरोवर झील के निकट राक्षस ताल से हुआ है। यह नदी अपने उद्गम स्थल से 1500 किलोमीटर दूरी तय करके पाकिस्तान में चिनाब नदी में मिल जाती है। भारत में सतलुज नदी की लंबाई 1050 किलोमीटर है। प्रसिद्ध भाखड़ा नांगल बांध सतलुज नदी पर ही बना हुआ है। आगे है गंगा नदी की गंगा नदी का उद्गम उत्तराखंड के गोमुख उत्तराखंड के गोमुख हिमनद के निकट गंगोत्री ग्लेशियर से हुआ है। वास्तव में अलकनंदा तथा भागीरथी नदी के देवप्रयाग मिलने पर यह गंगा नदी कहलाती है। इलाहाबाद के निकट गंगा से यमुना मिलती है, जिसे संगम या प्रयाग कहा जाता है। गंगा नदी दक्षिण पूर्व की ओर बहते हुए बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जहां इसे पद्मा कहा जाता है। बांग्लादेश में समुद्र में मिलने से पहले ब्रह्मपुत्र नदी से मिलती है तो इसका नाम मेघना हो जाता है। गंगा नदी की कुल लंबाई 2525 किलोमीटर है तथा भारत में इसकी लंबाई 2510 किलोमीटर है। गंगा नदी पश्चिम बंगाल में प्रवेश, पश्चिम बंगाल में विश्व प्रसिद्ध सुंदरवन का डेल्टा का निर्माण करती है। गंगा नदी की प्रमुख सहायक नदी यमुना, सोन, रामगंगा, घाघरा, कोसी, गंडक इत्यादि है। अगली है आठवीं जो नदी यमुना। कहते हैं यमुना नदी गंगा नदी की प्रमुख सहायक नदी है। इस नदी का उद्गम उत्तराखंड के यमुनोत्री नामक ग्लेशियर से हुआ है, जो बंदरपूंछ पहाड़ी पर स्थित है। यमुना नदी के किनारे दिल्ली, मथुरा, आगरा जैसे बड़े शहर बसे हुए हैं। यह लगभग 1375 किलोमीटर का सफ़र तय करके इलाहाबाद के निकट प्रयाग में गंगा नदी में मिल जाती है। यमुना नदी की प्रमुख सहायक नदियों में टोंस, चंबल, बेतवा तथा काली सिंध आदि शामिल है। यमुना नदी को भारत की सबसे अधिक प्रदूषित नदी माना जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट चंबल नदी। कहते हैं चंबल नदी मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में स्थित महू के निकट जानापाव पहाड़ी से निकलती है और यह नदी मध्य प्रदेश राजस्थान होते हुए उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में यमुना नदी में मिल जाती है। चंबल नदी की लंबाई लगभग 950 किलोमीटर है। यह नदी बीहड़ों यानी गड्ढों का निर्माण करती है। आगे चलते हैं दसवीं घाघरा, घाघरा नदी कहते हैं इस नदी का उद्गम माप चांचुंग, माप चांचुंग ग्लेशियर से हुआ है, जो तिब्बत के पठार में स्थित है। यह नेपाल के मध्य से बहती है। हिमालय तथा शिवालिक श्रेणियों को पार करते समय यह राशि पानी नामक स्थान पर गहरी संकीर्ण घाटी का निर्माण करती है। घाघरा नदी बिहार में छपरा के पास गंगा नदी में मिल जाती है। इस नदी की लंबाई लगभग 1200 किलोमीटर है। आगे है नेक्स्ट गोमती नदी। कौन सी? गोमती। कि गोमती नदी का उद्गम उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले से हुआ है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ इसी नदी के किनारे बसा हुआ है। यह गाजीपुर के निकट गंगा नदी में मिल जाती है। कहाँ? गाजीपुर के निकट गंगा नदी में मिल जाती है। आगे है गंडक नदी। भी इस नदी का उद्गम नेपाल तिब्बत के सीमावर्ती पर्वत श्रृंखलाओं से हुआ है। नेपाल में इस नदी को सालीगर्मी तथा नारायणी नाम से जाना जाता है। उत्तर प्रदेश <clears throat> तथा बिहार की सीमा में बहते हुए यह नदी पटना के पास गंगा नदी में मिल जाती है। गंडक नदी की लंबाई 425 किलोमीटर है। आगे है तेरहवीं जो नदी है कोसी नदी। कि कोसी नदी का उद्गम प्रारंभिक रूप में सात धाराओं में हुआ, जो नेपाल, हिमालय, कंचनजंगा पर्वत से निकलती है। इन धाराओं में सबसे बड़ी धारा का नाम अरुण है, जो माउंट एवरेस्ट के पास से निकलती है। बिहार के मैदानी भागों में बहते हुए यह नदी भागलपुर जिले में गंगा नदी में मिल जाती है। कोसी नदी की लंबाई लगभग साढ़े सात सौ किलोमीटर है। कोसी नदी अपने मार्ग परिवर्तन एवं भयंकर बाढ़ के लिए भी कुख्यात है। यह प्रतिवर्ष बिहार में जनधन की अपार क्षति पहुंचाती है, यानी नुकसान बहुत पहुंचाती है बाढ़ के कारण, इसलिए इसे बिहार का शोक भी कहा जाता है। आगे है दामोदर नदी। कि इस नदी का उद्गम छोटा नागपुर के पठार में स्थित पलामू पहाड़ी से हुआ है। यह झारखंड से बहती हुई पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है तथा हुगली नदी में मिल जाती है। दामोदर नदी द्वारा पश्चिम बंगाल में बाढ़ बाढ़ से भारी तबाही आती है, यानी बाढ़ से, सॉरी, पश्चिम बंगाल में नर्मदा नदी द्वारा बाढ़ से काफ़ी तबाही आती है, इसलिए इसे पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता है। इस नदी पर दामोदर नदी घाटी परियोजना संचालित है, जो अमेरिका की टेनेसी नदी घाटी परियोजना पर आधारित है। आगे है नेक्स्ट बेतवा नदी की बेतवा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश से होता है। यह रायसेन जिले में स्थित कुमार गांव के निकट विंध्याचल पर्वत से निकलती है। इस नदी की लंबाई 475 किलोमीटर है और यह उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में नदियों यमुना नदी में मिल जाती है। कहाँ पर? यह उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में यमुना नदी में मिल जाती है। इस नदी पर माता टीला एवं राजघाट बांध निर्मित है। आगे है सोन नदी। ये सोलहवीं नदी है, इंपॉर्टेंट कि सोन नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में स्थित अमरकंटक की पहाड़ी से हुआ है। यह मध्य प्रदेश के रीवा एवं सीधी जिलों से बहती हुई उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है तथा पटना के समीप गंगा नदी में मिल जाती है। सोन नदी की लंबाई लगभग 775 किलोमीटर है। इस नदी पर बाणसागर परियोजना एवं रिहंद परियोजना संचालित है। आगे है सत्रहवीं ब्रह्मपुत्र की ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम तिब्बत स्थित मानसरोवर झील से हुआ है। इस नदी का उद्गम स्थल समुद्र तल से 5150 यानी इक्यावन सौ पचास ऊंचाई पर स्थित है। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में सांगपो नाम से जानी जाती है तथा भारत में अरुणाचल प्रदेश से प्रवेश करने के बाद यह दिहांग कहलाती है। असम में इसे ब्रह्मपुत्र नाम से जाना जाता है। बांग्लादेश में इसे जमुना कहा जाता है। गंगा तथा ब्रह्मपुत्र के संगम के बाद दोनों की सम्मिलित धारा को मेघना कहा जाता है और ब्रह्मपुत्र नदी की कुल लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। भारत में यह 916 किलोमीटर लंबी है। इस नदी पर असम राज्य में विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली द्वीप स्थित है।
आगे है नर्मदा नदी की कहते हैं कि यह नदी मध्य प्रदेश के विंध्याचल पर्वत में स्थित अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। यह अपने उद्गम स्थान से पश्चिम की ओर 1312 किलोमीटर की दूरी तय करती हुई गुजरात में बड़ौच के निकट खंबात की खाड़ी में गिरती है। नर्मदा नदी पर डेल्टा का निर्माण नहीं करती, यह एस्चुअरी एस्चुअरी का निर्माण करती है। इस नदी पर इंदिरा सागर परियोजना, ओंकारेश्वर परियोजना और सरदार सरोवर परियोजना निर्मित है। आगे है ताप्ती नदी। ताप्ती इस नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई नगर के पास हुआ है। ताप्ती नदी पश्चिम की ओर नर्मदा नदी के समानांतर बहती हुई गुजरात में सूरत के निकट खंबात की खाड़ी में गिरती है। इस नदी की लंबाई 724 किलोमीटर है। आगे है महानदी। महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ राज्य के रायपुर जिले में स्थित सिंहवा पहाड़ी से होता है। यह नदी छत्तीसगढ़ और उड़ीसा राज्य में आठ सौ सत्तावन किलोमीटर बहती हुई बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इस नदी पर उड़ीसा राज्य में प्रसिद्ध हीराकुंड बांध बना है। आगे है गोदावरी। भाई इस नदी का उद्गम महाराष्ट्र के नासिक जिले से होता है। गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। इसकी लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। अपने विशाल आकार के कारण इस नदी को दक्षिण की गंगा और वृहद गंगा नाम से जाना जाता है। यह महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना के पठार को पार करती हुई बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। बाईसवीं नदी है कृष्णा। कि कृष्णा नदी महाराष्ट्र के महाबलेश्वर निकट एक झरने से निकलती है। यह महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश में बहते हुए विजयवाड़ा के निकट विभिन्न शाखाओं में बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इस नदी की लंबाई 1400 किलोमीटर है। गंगा नदी पर नागार्जुन सागर परियोजना तथा श्री सैलम परियोजना निर्मित है। सॉरी, कृष्णा नदी पर, कृष्णा नदी पर नागार्जुन सागर परियोजना और श्री सैलम परियोजना निर्मित है। आगे है कावेरी नदी। भी कावेरी नदी का उद्गम कर्नाटक राज्य के कुर्ग जिले में स्थित ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से हुआ है। कावेरी नदी में प्रसिद्ध शिव समुद्रम जलप्रताप जलप्रपात स्थित है। यह नदी 800 किलोमीटर दूरी तय करते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। आगे है क्षिप्रा नदी। क्षिप्रा नदी मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में स्थित काकरी बर्डी पहाड़ी से निकलती है। कहाँ से? काकरी बर्डी पहाड़ी से। इस नदी के किनारे उज्जैन का शिव प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर स्थित है, जहाँ प्रत्येक बारह वर्षों में कुंभ का मेला लगता है। कहाँ? महाकालेश्वर। आगे है माही नदी कि इस नदी का उद्गम अरावली पर्वत श्रृंखला से होता है तथा यह गुजरात में खंबात की पहाड़ी में गिरती है। यह नदी कर्क रेखा रेखा को दो बार काटती है। इसके बाद छब्बीसवीं है साबरमती। कौन सी? साबरमती नदी। साबरमती राजस्थान के उदयपुर में अरावली पर्वत श्रृंखला से निकलती है तथा खंबात की खाड़ी में मिल जाती है। इस नदी के किनारे अहमदाबाद तथा गांधीनगर बसे हुए हैं। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो यहीं समाप्त होती है। मैं आशा करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर ज़रूर मुझे बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकॉन का जो साइड में बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कर दे ताकि आप मेरे चैनल से जुड़े रहे। तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।